हेलो फ्रेंड्स, ये अराना है और ये क्लास सेकेंड में पढ़ती है। आज मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगी कि सेकेंड क्लास के बच्चे को tuition कैसे पढ़ाते हैं। Hello Arana, how are you?
I am fine, ma'am.
Okay, are you ready for study?
Yes, ma'am, always he.
Very good. Friends, सबसे पहले मैं इसकी tuition की जो कॉपीज़ हैं उनको मैं कलेक्ट करके अपने पास रख लेती हूँ। ये देख सकते हैं आप, हिंदी, english और मैथ की कॉपी है। इसको हम कलेक्ट करके अपने पास रख लेंगे और उसके बाद इसकी हम डायरी चेक करेंगे कि डायरी में स्कूल से क्या होमवर्क मिला है। आप देख सकते हैं english में मिला है do page number 23। तो हम स्टार्ट करेंगे english से। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि मैंने पेज नंबर 23 ओपन किया है english ग्रामर की बुक में और ये इसको होमवर्क में मिला है। तो सबसे पहले इसमें करना क्या है, add S to each singular noun to make it plural. Arana, आपको समझ में आ रहा है कि इसमें आपको क्या करना है?
Yes, ma'am.
क्या करना है? सिंगुलर से प्लूरल बनाने हैं, ठीक है।
Hmm.
चलो बताओ, जैसे लिखा है आ बुक, आ बुक है तो आंसर क्या दोगी, क्या होगा answer?
A book, तो books,
Very good. Coat, bag, cup, cat, computer.
coats, bags, cups, cats, computers.
Okay. जब तक कि फ्रेंड्स अराना अपने स्कूल का काम कर रही है तब तक कि मैं इसकी tuition की सारी कॉपियाँ मैं जो है उनको मैं चेक करूँगी। सो फ्रेंड्स, इस तरीके से मैंने अराना की सारी जो कॉपीज़ हैं, जो घर से मैंने होमवर्क इसको दिया था, वो मैंने चेक कर लिया है। मैंने अराना की tuition की जो कॉपीज़ थी उनको चेक कर दिया है और तीनों में मैंने डेट डाल दिया है। इसमें आगे हम क्या करने वाले हैं वो हम आपको बाद में बताते हैं।
Ma'am, how did my work?
Work done हो गया, okay, very good, good. Friends, आप देख सकते हैं कि इसने अपने स्कूल का जो ग्रामर होमवर्क था वो कंप्लीट कर लिया है। अब हम देखते हैं कि मैथ्स में क्या मिला है। मैथ्स में एक्सरसाइज 6.3 एंड 6.4। ये मैथ में 6.3 है जिसमें ऐड करने हैं और 6.4 में भी ऐड करने हैं। तो अराना, आपको इसे यहाँ पे कंप्लीट करना है। ओके बेटा। मैंने बहुत सारे ऐसे tuition टीचर को देखा है जो कि स्कूल के सिलेबस को टच नहीं करते। मेरे कहने का मतलब है वो स्कूल के जो सिलेबस होता है या स्कूल का जो भी होमवर्क होता है उससे कनेक्ट नहीं करते हैं। वो वो एक अपना वे वो तैयार करते हैं, उसी से वो पढ़ाते हैं। जैसे हिंदी में कुछ दे दिया, english में कुछ दे दिया, है ना, मैथ में कुछ दे दिया, बट मेरे अकॉर्डिंग वो थोड़ा अप्रोप्रिएट नहीं होता है। देखिए, हम जब प्राइमरी स्टैंडर्ड के बच्चों को tuition दे रहे होते हैं तो उसका मीन्स बस इतना ही है कि क्लास में उसकी परफॉर्मेंस अच्छी होनी चाहिए, ठीक। जो भी उसका होमवर्क मिल रहा है उसका होमवर्क टाइम पे कंप्लीट हो, है ना, और जो भी क्लास में उसको होमवर्क मिल रहा है वो उसको लर्न हो प्रॉपरली। तो इसलिए मेरा फोकस जितना भी है वो हम क्लास के अकॉर्डिंग पढ़ाना पसंद करते हैं कि ताकि उसकी परफॉर्मेंस क्लास के अंदर अच्छी हो। ये मेरा अपना वे है जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ।
Ma'am, hard and my
okay, तो अराना का मैथ्स का भी वर्क कंप्लीट हो चुका है। जैसा कि आपने देखा, मैंने पहले english का वर्क कराया, उसके बाद हमने कौन सा वर्क किया, मैथ का।
Math.
अब हम अपना नेक्स्ट होमवर्क देखेंगे। Arana, can you tell me what is the next homework बेटा? नेक्स्ट होमवर्क क्या है? नेक्स्ट है आपका learn and learn question answer of chapter number three in EVS. Arana ने ईवीएस में चैप्टर नंबर थ्री पहले से ही लर्न कर लिया है और मैंने इसको रिवाइज करने का टाइम टू थ्री मिनट्स दिया था, है ना अराना?
Yes.
ओके, फाइव मिनट दिया था। ओके, चलो हम आपसे क्वेश्चन सुन, सुनते हैं और आप हमें सुनाइए, ठीक है। Why do we wear cloth, हम कपड़े क्यों पहनते हैं?
We we wear clothes to protect up our body.
Very good Arana. Arana का नेक्स्ट होमवर्क है कंप्यूटर में learn missing letter of the chapter number two. Friends, मैंने फिर से अराना को कुछ टाइम दिया था लर्न करने के लिए। Arana, how many? Okay, very good Arana, five minutes.
Five minutes.
तो देखते हैं अराना को कितना लर्न हो गया है। Arana, tell me P I C T U R dash S.
E.
Very good Arana. Friends, आप देख सकते हैं अराना की राइटिंग थोड़ी सी गंदी है क्योंकि अराना को tuition आते हुए अभी कितना मंथ हुआ है अराना?
Ma'am, अभी तो one month.
ओनली वन मंथ। हाँ, तो अभी क्या करना है, होमवर्क के साथ साथ, क्लास वर्क के साथ साथ, tuition के साथ साथ आपको अपनी राइटिंग को इम्प्रूव करना है। Your writing should be neat and clean. आपको अच्छा लगता है कि आपको गुड मिले, आपको अच्छा लगता है कि आपको एक्सीलेंट मिले, तो उसके लिए आपको राइटिंग इम्प्रूव करनी होगी। तो राइटिंग कब से इम्प्रूव होना शुरू हो जाएगी?
I
आज से ही, from today onwards. Okay
today.
friends, हमने आपको बोला था कि मैंने जो डेट डाली है, क्यों डाली है मैं आपको बाद में बताऊंगी। तो अराना को इनफ वर्क जो है वो लिखने के लिए स्कूल से मिल चुका था और लर्न करने के लिए मिला था, इसलिए मैंने tuition में इसको बहुत ज़्यादा वर्क लिखने के लिए नहीं दिया है। और जितना भी स्कूल का काम था आ, सारा रिटर्न वर्क हो चुका है ना अराना, लर्निंग वर्क भी हो चुका है।
Yes, ma'am.
तो अब मैं अराना को वही सेम कुछ ना कुछ उससे रिलेट करते हुए वर्क दिया है मैंने। तो अराना, ये आपका होमवर्क है, मुझे होमवर्क यहाँ पे डालना था। इसमें आपको कंप्यूटर में जो अभी आपने हमें मिसिंग लेटर सुनाए हैं उनको यहाँ पे आपको क्या करना है, राइट करना है, ओके। और हिंदी में छोटी ई के मात्रा के फिफ्टीन शब्द लिखने हैं, पंद्रह शब्द। फिफ्टीन की मात्रा को कैसे बोलती हो राना, बोल के बताओ जरा।
फिफ्टीन की मात्रा ई की छोटी की
ई ई सॉरी ई की मात्रा, छोटी ई की मात्रा कैसे? हाँ, वेरी गुड। फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, शायद आपको इसे देखकर ही पता चल रहा होगा इसकी हिंदी बहुत अच्छी नहीं है, तो इसकी हिंदी जो है मैं बहुत ही बेसिक से प्रिपेयर करा रही हूँ। तो आराना, अभी तक आपने हिंदी में क्या क्या सीखा ज़रा बताओ। बड़े आ की मात्रा,
बड़े की मात्रा, छोटी की मात्रा और बड़ी की।
हाँ, तो अभी ये तो कहीं भी लिखा होगा आप पढ़ लोगे, है ना। हम्म। और मैथ में फ्रेंड्स हमने इसको दिया है one to ten ordinal number, जो कि अभी कई दिनों से मैं वही इसको पढ़ा रही हूँ ताकि ये इन चीज़ों को समझ सके। तो फ्रेंड्स ये वीडियो कितना हेल्पफुल है आपके लिए कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को क्या करना है राना,
सब्सक्राइब और लाइक लाइक बाय।
लाइक।